अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन पिछले दो महीने से बार बार यही बता रहा हूँ कि मार्केट का जो है ओवरऑल ट्रेंड तेज़ी की तरफ ही रहेगा, यानी बुल मार्केट है एक बहुत बड़े साइज़ की। Dewan Farooq Motor की ही बात करेंगे। अब इसको देख लो, चार साढ़े चार रुपये से उठ के नौ साढ़े नौ रुपये तक पहुंच गया, यानी हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा, यानी डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। अगर किसी ने दो महीने पहले साढ़े चार रुपये पे ख़रीदा होगा तो आज वो माला माल हुआ बैठा है, यानी जस्ट एक से दो महीने के दौरान ही ये स्टॉक कहाँ से कहाँ पहुँच गया। और सिर्फ यही नहीं, इससे पहले डब्ल्यू टी एल की हालत आपने देख ली, एक इशारिया पंद्रह पे ट्रेड कर रहा था और दो रुपये को टच करके आज का डेढ़ पे आया हुआ है। हस्कोल को देख लिया, चार रुपये से आठ रुपये तक गया है। ए जी एल पहले ही अपना सफ़र पूरा कर चुके हैं, हंड्रेड परसेंट वाली चाल का, चार रुपये से आठ रुपये तक ए जी एल भी पहुंचा है। इसी तरह डी एस एल को दीवान दोस्त स्टील मिल उसको देख लें, ढाई रुपये वाला स्टॉक था, छः रुपये पे साढ़े छः रुपये तक ट्रेड करके अब तकरीबन छः रुपये के आसपास पहुंचा हुआ है। यानी काफ़ी ज़्यादा जो स्टॉक्स हैं सौ सौ परसेंट ऊपर, यानी हंड्रेड परसेंट का मतलब है कि डबल के करीब ऊपर चले गए हैं। यानी किसी ने अगर एक लाख का ख़रीदा होगा कुछ महीने पहले तो एक लाख पर वो एक लाख रुपए एक महीने में कमाने में कामयाब रहे। इसी तरह जो है बारी बारी मार्केट में सारे के सारे स्टॉक्स सिवाय चंद एक के, यानी कि बेशतर स्टॉक जो हैं तेज़ी की तरफ बढ़ेंगे बारी बारी, ठीक है ना। कभी अचानक से सीमेंट सेक्टर चलना चलना शुरू हो जाएगा, अच्छी खासी सीमेंट सेक्टर में तेज़ी आने के बाद उसके बाद स्टील सेक्टर जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। जब स्टील सेक्टर में तेज़ी अच्छी खासी आ जाएगी तो उसके बाद ऑटो सेक्टर शुरू हो जाएगा चलना। इसी तरह फार्मेसी का कभी सेक्टर वाइज चलेगी मार्केट और कभी चलेगी स्टॉक वाइज, यानी जैसे आजकल ऑटो सेक्टर में आता है ये जो है Dewan Farooq Motor, ठीक है ना। हालांकि ये अभी तक डिफ़ॉल्टर लिस्ट में शो हो रहा है, यानी डिफ़ॉल्ट लिस्ट में है, लोग इसमें आने से घबरा रहे हैं। और ये जब साढ़े चार रुपये पे ट्रेड कर रहा था तो काफ़ी अर्सा पहले की बात है, मैंने इस पर एक वीडियो बनाई थी और उसके बारे में कहा था कि ये अब जो है इसका लास्ट फ्लो लेवल चल रहा है, फ्लोर लेवल। लेकिन क्योंकि ये डिफ़ॉल्ट लिस्ट में था तो इसलिए व्यूवर्स जो हैं बहुत कम ही भरोसा कर रहे थे इस स्टॉक पे। तो इस तरह के जो होते हैं डिफ़ॉल्ट लिस्ट वाले, उनमें थोड़ा सा रिस्क ये होता है कि अगर कंपनी सस्पेंड हो जाए तो फिर आपको परेशानी का सामना करना पड़ा सकता है। जैसे ट्राइबल एक कंपनी थी, ट्रस्ट इन्वेस्टमेंट बैंक, वो भी डिफ़ॉल्ट लिस्ट में था, काफ़ी ज़्यादा तेज़ी की तरफ बढ़ता रहा, लेकिन कभी डाउन भी हो जाता, कभी बहुत तेज़ हो जाता, लेकिन आखिर एक दिन बंद हो गया, सस्पेंड हो गया और काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं स्टक हो गए, परेशान बैठे हैं अभी तक। अब अगर ओपन होगा तो तो लेकिन खैर जहाँ तक मेरा ख्याल है तकरीबन पाँच छः साल से काम कर रहा हूँ और आप लोग भी काफ़ी जो पुराने हैं सब जानते हैं। डिफ़ॉल्ट लिस्ट में जाने के बाद कंपनियाँ जो है अपने आप को इम्प्रूव कर लेती हैं और वापस पलट आती हैं। वैसे तो अस्कोल भी डिफ़ॉल्ट लिस्ट में चला गया था जब ये दो महीने पहले साढ़े चार रुपये चार रुपये पे ट्रेड कर रहा था अस्कोल। तो अस्कोल भी डिफ़ॉल्ट लिस्ट में था, लेकिन इसने भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट दिखाई है। साढ़े सात पे पहुंच के फिर डाउन हो गए, फिर एक अपर गैप यानी हंड्रेड परसेंट की चाल इसमें भी आ चुकी है। तो अब जहाँ तक बात है Dewan Farooq Motor की, तेज़ी का इसमें कोई शक नहीं है कि ट्रेंड अभी भी है। साढ़े नौ रुपये से अब ये बारह से पंद्रह रुपये की भी तेज़ी दिखा सकता है। पहले भी एक बार हुआ था, एक साल पहले की बात है। Dewan Farooq जो है दो हज़ार इक्कीस की बात है, पाँच रुपये पे ट्रेड कर रहा था नीचे गिर के। वैसे तो किसी ज़माने में पैंतालीस रुपये का भी शेयर था Dewan Farooq Motor, लेकिन चलें पाँच साल पहले की बात छोड़ें, अभी ताज़ा तरीन बात कर लेते हैं। तो एक साल पहले जब पाँच रुपये पे ट्रेड कर रहा था तो ये आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते जस्ट दो महीने के अंदर ही पंद्रह रुपये पे पहुंच गया, यानी तीन गुना जो है इसमें तेज़ी आई थी। हालांकि मार्केट का जो डाउन ट्रेंड था वो ओवरऑल डाउन साइड पे था, तो उसके बावजूद भी इसमें काफ़ी तेज़ी आई थी। लेकिन पंद्रह पे आने के बाद ये फिर से, क्योंकि मार्केट में बहुत बड़ी साइज़ की करेक्शनें चल रही थी, मार्केट भी डाउन जानी थी, तो ये भी नीचे गिरते गिरते दोबारा से पाँच रुपये, बल्कि इस बार तो उससे भी पाँच से भी नीचे गिर के चार से साढ़े चार रुपये तक आ पहुंचा। तो अब ये आज भी इसकी क्लोजिंग हुई है साढ़े नौ रुपये, अब ये साढ़े नौ रुपये पे ट्रेड कर रहा है। तो बीच में छोटी छोटी डिप्स लेगा, एक रुपये की, डेढ़ रुपये की, लेकिन ओवरऑल अभी भी पॉजिटिव है। लेकिन एक बात का ख्याल रखें, जो नए व्यूवर्स हैं, जो पुराने काम करना जानते हैं उनकी तो खैर है, उनको पता होता है कब बाहर निकलना है, कब ख़रीदना है, कब बेचना है।
तो जो नए व्यूवर्स हैं, अब अगर इस स्टेज पे ख़रीदेंगे, यानी साढ़े नौ रुपये वाले पे तो हो सकता है एक से दो रुपये का फ़ायदा हो जाए, लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा गहरी डिप लेगा तो फिर आप लोगों के लिए निकलना जो है काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। यानी एक तरह का अब जिस स्टेज पे ये पहुंचा हुआ है, यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं। पचास परसेंट चांसेस ऊपर जाने के हैं, पचास परसेंट चांसेस यहाँ इस लेवल से नीचे आने के हैं। क्योंकि ए जी एल को आप देख लें ए जी एल चार रुपये पे ट्रेड कर रहा था तो मैंने वीडियो बनाई थी, कहा था कि यह यहाँ से ऊपर जाने के जो चांसेस हैं वो हंड्रेड परसेंट हैं। और हो गया भी था, चार से अप हो के स्टेप बाय स्टेप आठ रुपये की सतह पे पहुंचा था। और आठ रुपये पे मैंने एक वीडियो बनाई थी और कहा था कि यहाँ पे जो है पचास परसेंट जाने, यानी हाफ हाफ है चांस, नीचे भी जा सकता है ऊपर भी जा सकता है, दोनों चांस हैं। तो अब आप सोच समझ के काम करें। तो वो ए जी एल आजकल छः से साढ़े छः रुपये पे ट्रेड कर रहा है, आठ रुपये से नीचे गिर के। तो उस पर कभी बाद में बनाऊंगा वीडियो ए जी एल पे। बहरहाल Dewan Farooq Motor के बारे में जो बताना था वो यही है कि आजकल जो है इसमें फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, लेकिन ओवरऑल जो वीडियो के शुरू में बात की है कि स्टॉक्स जो हैं तेज़ी की तरफ चलना शुरू हो गए हैं और ये तो अभी शुरुआत है। अब आगे आगे देखिए होता है क्या, बारी बारी जाएंगे, तेज़ी की तरफ भी बढ़ेंगे, अच्छी खासी जो है फिर डिप्स भी देंगे। जैसे डब्ल्यू टी एल है, कुछ दिन पहले एक रुपये से उठ के दो रुपये को टच किया और आजकल जो है डेढ़ रुपये पे आया हुआ है। अब दो रुपये को टच किया, अगर किसी ने सवा रुपये पे ख़रीदा था वो तो हो गया माला माल, अगर किसी ने दो रुपये पे ख़रीद लिया है उसको वेट करना पड़ेगा। अब ज़ाहिर बात है आजकल डेढ़ रुपये इसका रेट चल रहा है डब्ल्यू टी एल का। तो सेम इसी तरह Dewan Farooq Motor के साथ भी हो सकता है। आप साढ़े नौ पे आया हुआ है, यहाँ से हो सकता है बारह तक जाए, लेकिन अगर साढ़े नौ के लेवल से डिप लेगा दो रुपये की, डेढ़ रुपये की, एक या दो का अगर इसने डिप दे दी तो फिर आपको बैठना पड़ेगा, इंतज़ार करना पड़ेगा। बहरहाल लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी इसमें अच्छी खासी चाल है, तो शॉर्ट टर्म वाले मौजें करें, हंड्रेड परसेंट की चाल आ चुकी है। शॉर्ट टर्म वालों को यही कहूँगा कि आप बाहर निकल जाएं, अब ऐसा ना हो कि कमाया हुआ भी उसमें से थोड़ा सा ज़ाया हो जाए, तो बाहर निकल जाना ज़रूरी है। कोई और मुनासिब स्टॉक जो है, कोई और अच्छा स्टॉक ख़रीदें जिसमें शॉर्ट टर्म के लिए आपको प्रॉफिट हो।
तो अलबत्ता लॉन्ग टर्म वाला जिनका दो दो साल तक होता है टाइम पीरियड, उनके लिए यही कहूँगा कि अभी भी बेशक आधा प्रॉफिट बुक कर लें और बाकी जो आधा है वो पड़ा रहे। आने वाले दो सालों में ये दोबारा आपको अच्छी खासी जो है तेज़ी इसमें देखनी पड़ सकती है। तो इसी तरह के बाकी जो स्टॉक्स हैं उनके बारे में भी बताऊंगा कि फ्लोर लेवल कौन सा है, किस लेवल पे ख़रीदना चाहिए और किस लेवल पे बेच देना चाहिए और बेच के सेफ़ साइड पे हो जाना चाहिए। आज से दो ढाई महीने पहले जितनी भी वीडियोस बनाई हैं वो आप सब के लिए बहुत ही कारामद हैं। उनको बार बार देखें, उनमें अच्छे खासे जो हैं स्टॉक्स वो आपको फ़ायदा दे सकते हैं आने वाले वक्तों के लिए, आने वाली बुल मार्केट के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें। वीडियो देखने का शुक्रिया। लाइक का बटन दबा दें, शेयर भी कर दें। और हाँ, फिर से वही बात दोहराऊँगा, दो से ढाई महीने तीन महीने पहले तक जो भी वीडियो बनाई है उसको बार बार देखें, अच्छी तरह देखें, आप लोगों को अच्छा खासा फ़ायदा होने वाला है। अल्लाह हाफिज़।